कैसे हैं Dearest Learners, Welcome to TGT PGT ADA 24-7, HSSE की तरफ से बहुत ही बड़ी खबर, मेरे पीछे इस वक्ट HSSE का हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन का जो है official website खुली हुई है, इनके public notices में जो है अभी जो recent development है वो देखी गई है, तो HSSE TGT की जो post release हुई थी, जिसकी जो है पूरे हर्याना, मेवाद कैडर की, ठीक है, और जिसकी form fillings की date अगर आपको याद हो, 23 फरवरी से शुरू हुई थी और last form filling date थी, 15 मार्च, उस last date को अब extend करके कर दिया गया है, 20 मार्च तक, तो मैं आपको ये form फरके भी सुना देती हूँ, extension of closing date for applying for the various post of TGT, rest of हर्याना and मेवाद कैडर, ज ये जो notification आई थी, उसके against अभी नई notification आगई है, जो कि कहे रहा है, कि उन सभी candidates की convenience के लिए, जो इससे पहले forms को 15 मार्च तक नहीं fill कर पाए थे, form filling date को extend कर दिया गया है, 5 दिनों से, यानि कि 20 मार्च को रात को 11.59 पी-म तक, आप ये form को जो है, fill कर सकते हैं, और closing date, जो है fee deposit की, उसको भी जो है, बढ़ा के 22 मार्च तक कर दिया गया है, यानि आपको 2 दिन का buffer मिला है, जिस period में अगर आप पहले जो है, अपने fee नहीं fill कर पाए थे, तो आप fee भी fill कर सकते हैं, fee deposit कर सकते हैं, क्या इससे exam में कोई delay आएगा नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, exam ये बहुत जल्दी से जल्दी होने की संभावना है, लेकिन उन सब लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशकबरी है, जो की इस exam में form fill नहीं कर पाए थे, लेकिन उनके H-TET qualified थे, उन सब के लिए बहुत ही बड़ी खुशकबरी है, ऐसी और जानकारियों के लिए लिए कर दीजे इस वीडियो को और सब्सक्राइब कर दीजे हमारे इस ओफिशल यूट्यूब चानल को for TGT-PGT by ADA247. Thank you.